पाली इतनी मज़दार भासा है कि जैसे जैसे इसको समझते हैं या पढ़ते हैं तो बड़े-बड़े कमाल की चीज निकल के आती हैं अगर मैं ये कहूँ कि भारत के अधितर लोग छितरी हैं या चतरी हैं या च्छती हैं या च्छाताधारी हैं या च्छतर वाले हैं तो पाली कहती है कि बिल्कु ठीक बात है भारत के अधितर लोग च्छतरी हैं च्छतिय हैं च्छत वाले हैं च्छतर वाले हैं क्योंकि पाली में एक सद्ध होता है जिसको बोलते हैं चछत मंगल उससब यानि कि ये भारत का प्राचीन एक उससब है फेस्टिवल है चछत मंगल उससब इसमें जो ये चछत सब्ध है ये चछत दरसल कहते तो हैं कि जब किसी चैतिय की च्छत पढ़ती थी चैतिय मतलब जहांपर चेतना के लिए बैठते थे जहांपर साधना रिपस्तना के लिए बैठते थे अपनी चेतना जगाने के लिए बैठते थे या कहीं कोई ऐसा भिकू या कोई ऐसा बहुत जानकार व्यक्ति है जो मर गया है अगर उसके अंदर कोई अस्थी, कोई हड़ी, कोई चीज उसके अंदर कोई दात, कोई नक उसके अंदर दबाते थे तो दवाने के बाद उसके उपर एक बिल्डिंग बनाते थे और इस बिल्डिंग पे जो चछत पढ़ती थी उसको कहते थे चछत मंगल उसब यानि के चछत पढ़ना, रूफ पढ़ना बहुत पुराना एक उसब रहा है और यह आज भी होता है जब किसी के घर पर कोई लेंटर पढ़ता है, कोई चछत पढ़ती है या कोई घर बनाता है तो वहाँ बाकाइदा एक धागा बानते हैं जो भगवा कलर का होता है क्योंकि भगनवान बुद्ध का जो कलर था चीवर का भगवा था और वहाँ वो कुछ बोलते हैं जो पराने समय का 33 और पंसीर होता था और फिर वहाँ जो लेवर काम करती है, उसकी दावत भी होती है उसको लड़ू वग़रा तो आज भी खिलाए जाते है और चछत जब पढ़ जाती है तो कहते हैं काम संपन हो गया एक काम हमारा हो गया क्योंकि पुराने समय में छत का पढ़ना बहुत important था आज भी है अगर किसी मकान की, किसी office की, किसी building की छत पढ़ जाए तो कहते हैं कि बागी काम तो होता रहेगा, building त्यार हो गई है तो इसको छत, मंगल, उस सब बोलते थे ये पुराने समय का, मगद का, पाली का, बौध के समय का, सुख के समय का और आज भी, बहुत ही महत्मून ये उस सब है आज इसको जगे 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 मनाते हैं, छोटे रूप में मनाते हैं फिर ये छत से जो हो गया, इसको जैसे संसकाइज भासा में चेंज किया तो आधा ते और पूरा ते जो छत था, उसको छत्र कर दिया क्योंकि आधे ते और ते को उन्होंने त्रे में बदल दिया त्रे सद्र पाली का नहीं है, तिर्सूल नहीं है, तिर्सूल है यानि तीन सील हैं तीन सूत्र हैं तीन सूल को तीन सूत्र को तिर्सूल बोला गया जहां जहां ती आया जैसे ती रतन हो गया तो उसको त्री रतन बोला गया जहां जहां ती सब्दाया उसको त्री कर दिया गया तो ऐसे ही छत को छत्र कर दिया गया और जो यह छत्र बना क्य हो गया और कोई अगर कपड़े का बना कर बास पे लटका के जल रहा है या कोई पत्ता ले के चल रहा है आपके सर के उपर तो उसको भी छत्ती बोलते हैं बाद में इसको छत्र लेके खड़ा होता है चत्त से ही चाता बना हुआ है तो चाता लेके अगर खड़ा हुआ है तो कहते हैं कि ये इसका चत्त है चत्त को बाद में चत्र कहर करने लगे तो जो राजा होते थे या जो साहुकार होते थे या जो कोई प्रमुक आद्मी पड़ा लिखा होता था यहां तक कि थाइलेंड के अंदर जो भिक्कू है वो अपने छत्र को अपने साथ लेके चलते हैं यानि वो जंगल में जाके जो साधना विपसना करते हैं तो आपने फोटोस में देखा होगा जगे जगे वो पेड़ के उपर एक छत्र चाता जैसा बांग देते हैं जिससे के मक्षी मच्छर उनको परिशान ना करें या धूप बगरा ना लगे उनको और वो अपना ध्यान आराम से जंगल में करते रहें सुरगषित रहें ये चाता आज भी चलता है और चरन चलता है मगर जो च्छाता लेकर पीछह आदमी खड़ा होता था यह मानते थे कि यह रसूख जशूख वाल आदमी अच्छा आदमी अच्छा व्यक्टी है इसलिए उसको कहते थे both each a god he हैं यानि के इसके पीछे एक आदमी चलता है तो यह रसूख वाला बड़िया इमांदार अच्छा आदमी है इसनिए यह चहतिया आदमी हो गया इसके ऊपर छत्र चलती है तो चत्री हो गया तो चहतिया आदमी हो गया बाद में और ज्यादा जब इसका रूप बदला तो जो मन के द्वार होते थे यानि मंदर होते थे जहां मन को हम दुक दर-दूर करते थे मंदर होते थे वहां की जो बिल्डिंग बनती थी उनके बिल्डिंग के उपर बुरजी लगने लगी खास तोर से जो बुद्ध के इस्तूफ होते थे उनके उपर तो वो धातू के बने लगे तो उपर जो आपने देखा होगा कि कहीं पीतल के कहीं लोहे के जो बुड़जियां होती हैं उपर जो सिखर होते थे उनको भी छत्र कहने लगे फिर बात में और जब रूप बदला तो जब ये इस्तिती बदल गई और मंदर बंगेर वहाँ पूजा पाट का काम आरह हो गया तो सोने चांदी के मुकट कहते हैं कि छत्र को चड़ा रहे हैं यानि मुकट को छत्र कहने लगे यानि जो छत्र जो सब्द है वो कहां से होता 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 और कहां जाके रुका आके आज के समय में यानि आज भी उसको मानते हैं मगर जो दूसी तरफ ये सब्द है वो है खेतिये यानि जिस जिस के पास खेत थे जिन्नोंने खेत बनाई उनको बाद में संसकाइद भासा में खेतिय की जगे छेत्रिय केने लगे, यानि खेत की जगे छेत्र केने लगे, जो पाली में खेत था, उसको संसकाइज भासा में आधे के और खेय को छे बना दिया गया और छेत्र में बोलने लगे, तो यानि जिनके पास खेत थे, वो खेतिय होगे, और जिनके पास छाता था, वो छत्रिया होगे इस तरह से दौनों ही सब्द मिक्स होगे बाद में यानि छत्रिया उनको बोलते हैं जो छाता लेके चलते थे तो यानि कि जो खेत में काम करते हैं वो खेतिये हैं और खेतिया को छेतिया बोने लगे छेतिये से वो अपने आपको छत्रिये करने लगे और जो छाता लेकर चलते थे वो लोग छाता धारी हो गए यानि के छत्रिये हो गए छत्रिये हो गए फिर बाद में ये दोनों सब्द मिक्स हो गए मिल गए तो छेतिये और छत्रिये लगबग एक से बोले जाते हैं जबकि इनके मतलब अलग लग है जो छत्रिये है उसके पास छेत्र है खेत है और जो छत्रिये है उसके पास में छाता है तो इस प्रकार से अगर आपके पास में छाता है तो आप छत्रिये यानि कि छाते धारी हो जाएंगे छाते की है या पत्थर की है अगर आपके सर के ऊपर छत है तो आप छत्री हो गए तो बहुत सिंपल सा पाली के अंदर ये बलकुल किलियर है इसलिए आप छत्री भी है और आपके पास खेत है तो आप खेतिय भी है छेत्री भी है इसलिए कोई डाउट करने वाली बात नहीं है अग अगर भारत के साएं लोग अपने आपको यह कहते हैं कि वो खत्री हैं या चछत्री थीक है अगर आपके सर के ओपर छत्री है तो आप आपके ओपर खेत आपके पास तो आप k हैं आप च्रत्रीजद थीकमित धन्यवाद